हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. फ्रेंड्स, आज जो है हम आपको गुलाब यानी कि Rose plant में डालने के लिए तीन फर्टिलाइज़र्स का नाम बताएँगे, जिनको कि आप गर्मियों में आराम से बिना किसी प्रॉब्लम के अपने गुलाब के पौधों में डाल सकते हैं और उन फर्टिलाइज़र्स का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। उन तीन फर्टिलाइज़र्स में एक फर्टिलाइज़र तो आप अपने घर में ही ईज़िली बना सकते हो बिना किसी झंझट के, और दो फर्टिलाइज़र्स भी अधिकतर जो भी प्लांट लवर्स होते हैं उनके पास रहता है। फ्रेंड्स, सर्दियों में तो प्लांट्स की केयर करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, खुद फ्लावरिंग करते हैं ये अपने आप से, लेकिन गर्मियों में थोड़ा सा फ्लावरिंग करने में इन्हें प्रॉब्लम होती है। ऐसा नहीं है कि ये फ्लावर फ्लावरिंग नहीं करते हैं, करते हैं, लेकिन सर्दियों में ये ज़्यादा फ्लावरिंग करते हैं क्योंकि इनका ये जो मेन फ्लावरिंग टाइम है वो विंटर ही है। लेकिन हम लोग जो है अगर गर्मियों में इनको प्रॉपर fertilizer वगैरह देते रहेंगे, इनकी देखभाल करते रहेंगे और तो इन और इनकी जो जितनी भी आवश्यकताएँ हैं वो पूरी होती रहेंगी, तो प्लांट जो है ये फूल देता रहेगा। हाँ, ये ज़रूर हम कह सकते हैं थोड़ा कम देगा और थोड़े छोटे साइज़ का देगा, क्योंकि गर्मी इनका सीज़न ही नहीं है, पेड़ लद ही नहीं सकता है गर्मियों में। और फ्रेंड्स, हर जगह क्या मौसम अलग-अलग होता है। हम लोग जहाँ पर रहते हैं यूपी साइड में, इलाहाबाद वगैरह में, यहाँ पर बहुत गर्म पड़ता है। ये जो कंटेनर हमने लगा रखा है ये पानी के लिए लगा रखा है, किसी में डालते हैं तो सीधे जड़ तक पानी पहुँच जाता है और एक मेजरमेंट रहता है। फ्रेंड्स, जब भी आप fertilizer डालो तो आपने अगर प्लांट के ऊपर मल्चिंग कर रखी है इस तरीके से, देखिए जंगली ये भी निकल आए हैं, तो पहले मल्चिंग को आप आराम से हटा सकते हो। हटा लेने के बाद जितनी भी सूखी वगैरह <clears throat> सॉरी सूखी पत्तियां वगैरह पड़ी हैं, इन सबको आप हटा लीजिए इस तरीके से, ताकि कोई भी फंगस वगैरह लगने का डर ना रहे। और अब सबसे पहले fertilizer हम आपको वर्मी कंपोस्ट बता रहे हैं। ये जो वर्मी कंपोस्ट होता है इसमें सभी आपके nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium सभी चीज़ें रहती हैं जो कि प्लांट की सब तरह से ग्रोथ बढ़ाती हैं। और ये जो है इसका जो बेसिक नेचर होता है ये ठंडा रहता है, तो इससे जो है बिल्कुल साइड इफ़ेक्ट नहीं रहता है। हाँ, ये जो है थोड़ी ज़्यादा मात्रा में प्लांट्स को देना पड़ता है। आप जो है हर बारह दिन में, ट्वेल्व डेज़ में दे दीजिएगा इसको। बारह से पंद्रह दिन हो सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं है। यहाँ पर मेरा जो गमला है ये बारह इंच का है और बारह इंच में जो है मैं अंदाज से आपको बता रही हूँ, ये टेबल स्पून मेरी जो मुट्ठी है ये टेबल स्पून के बराबर है। तो इस बारह इंच में मैं तीन टेबल स्पून जो हैं ये वर्मी कंपोस्ट डालूंगी।
फ्रेंड्स, वर्मी कंपोस्ट से जो है मल्चिंग भी कर सकते हैं। मल्चिंग पर हम वीडियो बना सक, बना चुके हैं तो अब बार बार हम नहीं बताएंगे। तो मैंने, अगर आपके पास सपोज़ सात इंच का गमला है तो आप उसमें दो दो टेबल स्पून खूब आराम से डाल सकते हो। fertilizer डालने के बाद आप पानी ज़रूर अपने प्लांट्स में डालना, तब जो fertilizer है उसका असर जो है तुरंत मिट्टी के अंदर चला जाता है और प्लांट उसको लेने लगते हैं, जड़ों से खींचने लगते हैं। वापस अपनी मल्चिंग ढक देना। मेरे इसमें जो है पड़ा हुआ है पानी, इसलिए मैं बार बार नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे डर है कि कहीं ओवर वाटरिंग से प्लांट मेरे ख़त्म ना हो, ख़राब ना हो जाए। फ्रेंड्स, दूसरा fertilizer ये जो जाइम होता है ये है। ये जाइम का भी जो बेसिक नेचर होता है ये भी ठंडा होता है। तो यहाँ पर ये वाला पॉट जो है मेरा दस इंच का है, तो दस इंच वाले में मैं जो हूँ दो चम्मच टी स्पून है, ये टेबल स्पून नहीं है, टी स्पून है, ये मैं डाल दे रही हूँ प्लांट के चारों तरफ। आपका अगर सात इंच का गमला है तो आप जो है एक चम्मच डालिएगा छोटा वाला। साथ में इसको भी है आप बारह से पंद्रह दिन में रिपीट कर सकते हैं। अब ये वाला fertilizer फ्रेंड्स सभी के घरों में बहुत आसानी से ये बन सकता है। ये घर में ही जो मौजूद केले के छिलके रहते हैं उन्हीं से बनाया है। कैसे बनता है इस पर मेरा वीडियो बना हुआ है, आप देख सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स एक चीज़ हम बता दें, खाली केले के छिलकों का fertilizer डालने से प्लांट में ग्रोथ नहीं होगी, क्योंकि इसमें जो है पोटेशियम काफ़ी मात्रा में है और थोड़ा बहुत फास्फोरस है, लेकिन नाइट्रोजन नहीं है। तो आपके पेड़ पौधों में जो भी पत्तियां वगैरह हैं वो अच्छे से ग्रो नहीं होंगी। तो इसको आप खाली यूज़ मत करिएगा, इसको आप जो है वर्मी कंपोस्ट या जाइम के साथ यूज़ करिएगा। इसको तो आप चाहो तो आप चार पाँच दिन में भी यूज़ कर सकते हो, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यहाँ पर हमने जो है एक कप का वन थर्ड हिस्सा लिया है, वन तिहाई हिस्सा, एक कप में से तिहाई हिस्सा लिया है और इसको पूरा पानी से भर दे रहे हैं। अब इसको डाल देंगे हम इसमें प्लांट के चारों तरफ। ये आप हर चार पाँच दिन में भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन फ्रेंड्स ये अकेला fertilizer पूरा नहीं होगा, ये आप डाल सकते हो, अच्छा रहेगा प्लांट की ग्रोथ के लिए, लेकिन इसके साथ आप जाइम या फिर वर्मी कंपोस्ट भी यूज़ करना। इन दो एक कोई भी चीज़ आप मिला लोगे प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। फ्रेंड्स उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।